तू पढ़ ले रे बाबू टाइम कम है रे, टाइम कम है एग्जाम का तू जान ले रे। जो क्वेश्चन मैं बताया वो तू कर ले रे, एग्जाम में ये आ रहा। तू पढ़ ले रे बाबू टाइम कम है रे, टाइम कम है एग्जाम का तू जान ले रे। जो क्वेश्चन मैं बताया वो तू कर ले रे, एग्जाम में ये आ रहा। चैनल EduFiber को तू सब्सक्राइब कर ले, यहाँ सब कुछ मिलेगा हो तुम्हें जिसकी ज़रूरत, चाहे मैथ हो या साइंस, सोशल साइंस हो या इंग्लिश, चाहे संस्कृत हो या हिंदी भाषी, यहाँ सब कुछ मिलेगा जो तू चाहे। तू पढ़ ले रे बाबू टाइम कम है रे, टाइम कम है एग्जाम का तू जान ले रे। जो क्वेश्चन मैं बताया वो तू कर ले रे, एग्जाम में ये आ रहा।
तो बच्चों स्वागत है आपके अपने channel EduFiber take off education में। आज मैं आपको बताऊंगा 6.8 पर में ये प्रमेय बहुत ही इंपॉर्टेंट है और क्लास 10 में बराबर ये प्रमेय पूछा ही जाता है। तो चलिए बच्चों देखते हैं ये प्रमेय कहता क्या है और बहुत ही खतरनाक, बहुत ही अलग, बहुत ही शानदार अंदाज से आज इसको समझने का प्रयास करते हैं। तो देखिए बच्चों क्या कहता है, ध्यान से सुनिए। सिद्ध कीजिए कि एक समकोण त्रिभुज में कर्ण का वर्ग, कर्ण का वर्ग बोले तो कर्ण का स्क्वायर शेष दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है। तो सबसे पहले बच्चों हम लोग को समकोण त्रिभुज के बारे में थोड़ा चर्चा कर लेना है। भाई समकोण त्रिभुज, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ध्यान से देखिए, ये एक समकोण त्रिभुज है बच्चों, ये उसका निशानी है भाई, इसको 90 डिग्री कहते हैं। तो ये एक समकोण त्रिभुज है, नाम देते हैं ए बी सी। अब ध्यान से देखिएगा, ये समकोण त्रिभुज है भाई, ये 90 डिग्री जिसको देखता है उसको हम अपन क्या कहते हैं, कर्ण कहते हैं। और जिस पे टिका हुआ होता है उसको कहते हैं आधार, और जो खड़ा होता है उसको क्या कहते हैं, लंब कहते हैं। इसको पी से डिनोट करते हैं, इसको एच से डिनोट करते हैं, आधार को बी से डिनोट करते हैं। भाई क्या कहता है प्रमेय, कर्ण का स्क्वायर, कर्ण का स्क्वायर हमें करना है, यानी एच का स्क्वायर, और इसका स्क्वायर अन्य दो भुजा। देखिए एक त्रिभुज में भुजाएं कितनी होती है, तो आप बोलेगा सर तीन ही भुजा होता है, तो एक भुजा तो हमें पता ही है कर्ण है, कर्ण का स्क्वायर, तो दूसरा भुजा क्या बचा है बच्चों, पी, तो दूसरा भुजा का स्क्वायर कर दीजिए, और दूसरा भुजा के साथ तीसरी भुजा बोले तो आधार यानी बी का स्क्वायर को जोड़ दीजिए। तो इस प्रकार ध्यान से देखिए, ये जो कर्ण का स्क्वायर है उसके साथ अन्य दो भुजाओं के वर्गों का योग करने पर हमें एच स्क्वायर मिल रहा है। यानी कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। ये कौन कहता है? हम नहीं कहते हैं भाई, ये पाइथागोरस प्रमेय कहता है, पाइथागोरस त्रिक कहता है। पाइथागोरस प्रमेय आपको तो याद ही होगा ना, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, बस उसी को प्रूव करना है। पाइथागोरस, पाइथागोरस प्रमेय हमें इस बार क्या करना है बच्चों, प्रूव करके दिखा देना है। सबसे पहले आपको लिखना है दिया है, आप इससे पहले हम बताए थे आपको प्रमेय 6.1 में भाई सबसे पहले हम लोग को दिया है लिखना है, उसके बाद तो सिद्ध करना है, तीसरा हो गया रचना से, और चौथा हो जाएगा क्या, प्रमाण से। तो सबसे पहले देखिए बच्चों दिया है, क्या लिखेंगे हम लोग दिया में, सबसे पहले पढ़िए, सिद्ध कीजिए एक समकोण त्रिभुज में कर्ण का वर्ग शेष दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर है, यानी हमको पता चल गया है कौन सा त्रिभुज है भाई, वो समकोण त्रिभुज है। और समकोण त्रिभुज में एक गुण होता है, क्या होता है, एक कोण 90 डिग्री का होता है। तो हम कह सकते हैं भाई एबीसी, ये एबीसी एक त्रिभुज दे दिए, और एबीसी त्रिभुज है तो समकोण है, समकोण यानी एक कोण हमारा क्या होने वाला है, 90 डिग्री होने वाला है। तो हम किसको दिखाएं बच्चों, देख लीजिए आप कोण बी को, कोण बी हमारा क्या है यहाँ पे 90 डिग्री है, तो 90 डिग्री दिखा दिए। अब इसके बाद देखिए तो सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है, देखिए कर्ण का वर्ग शेष दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर है। तो कर्ण का वर्ग देखिए, तो अगर ये एक समकोण त्रिभुज है बाबू, ये 90 डिग्री है, तो कर्ण क्या हो जाएगा, कर्ण ये पूरा हो जाएगा एसी। तो एसी का स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा बच्चों, एबी का स्क्वायर प्लस बीसी का। ये एबी छूटा और इधर से बीसी, ये हमें अब क्या करना है, प्रूव्ड करना है। तो चलिए प्रूव्ड करते हैं। तो उससे पहले हमें रचना करना पड़ेगा। रचना क्या करें भाई, बी से ये जो एसी है उस पर हम लंब डाल दिए हैं, और ये क्या है हमारा, देखिए तो ये बीडी है, बीडी किस पे लंब डालें, एसी पर, तो ये हम डाल दिए भाई कि बीडी लंब एसी खींचा, ये आपको सबसे पहले लिख देना है। इसके बाद लास्ट, लास्ट हमें क्या करना है, प्रमाण। तो प्रमाण में क्या करेंगे भाई, ध्यान से देखिए बच्चों, इसके अंदर जब हम रचना किए तो ये तीन त्रिभुजों में विभक्त हो गया। देखिए ध्यान से, ये हमारा ए बी सी त्रिभुज है, जैसे इसको बांटे भाई, देखिए ध्यान से, ये एक त्रिभुज है, ये एक त्रिभुज है, ये भी एक त्रिभुज है, और ये बड़का वाला भी एक त्रिभुज है। तो कुल मिला के त्रिभुजों की संख्या कितनी हो गई, तो आप बोलेगा सर ये तो तीन हो गई। तो चलिए तीनों त्रिभुजों को लेकर इस प्रमेय को आज हम लोग सिद्ध करते हैं। देखिए यहां पे अलग अलग कर दिए भाई, ध्यान से देखिए, जब हम लोग डी डाल दिए तो ए बी डी, ध्यान से देखिए ए बी डी यहां पे 90 डिग्री है, ध्यान दीजिएगा। उसके बाद बी डी सी, डी पे 90 डिग्री है, देखिए डी डी सेम है ना, और बी भी हमारा 90 डिग्री था, तो ए बी सी ये बड़का वाला त्रिभुज हो गया, ये छोटका दोनों हो गया, दोनों आपस में सेम है, ठीक है। चलिए अब इसी को लेके बनाते हैं बच्चों। तो प्रमाण में सबसे पहले हम लेंगे बड़का वाला त्रिभुज ए बी सी में, और उसके बाद छोटका वाला ये वाला, ये जो छोटा वाला है ध्यान से देखिएगा, ये जो छोटा त्रिभुज है इस त्रिभुज को लेंगे तो हमारे पास एक बड़ा त्रिभुज है एबीसी और छोटा क्या हो जाएगा बच्चों, एबीडी या एडीबी, कोई भी ले सकते हैं। तो हम यहाँ पे ले लिए एडीबी। अब दोनों को हम देखें देखेंगे कि भाई ये समरूप है कि सर्वांगसम है। क्योंकि देखिए ये छोटा त्रिभुज है और ये बड़ा त्रिभुज है, कभी सर्वांगसम हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। तो दोनों त्रिभुज आपस में क्या होंगे? तो आपस में होंगे बाबू समरूप होंगे। कैसे समरूप होंगे? दोनों का कोण क्या है? बराबर है, 90 डिग्री है, इसलिए समरूपता की कसौटी इस पे लगने वाला है, सर्वांगसम का कसौटी इसमें नहीं लगेगा। तो क्या करेंगे बच्चों, एबीसी और एडीबी में देखेंगे भाई क्या मिल रहा है। तो सबसे पहले देखिए कि ये भी 90 डिग्री का रूप धारण किए हुए है और ये जो छोटा त्रिभुज है ये भी 90 डिग्री का रूप धारण किए हुए है, यानी दोनों आपस में क्या है, 90 डिग्री है। तो हम कह सकते हैं एबीसी और एडीबी, यहां का बी एंगल और यहां का डी एंगल, ध्यान से देखिए दोनों 90 डिग्री है, दोनों 90 डिग्री है। तो कहां से आ गया बाबू? रचना से आ गया, क्योंकि ऊपर में रचना की है ना, लंब डालने हैं, लंब डालने से 90 डिग्री हो जाता है, तो रचना से हो गया। उसके बाद देखिए तो इन दोनों में क्या कॉमन है भाई, ये वाला त्रिभुज और बड़का वाला त्रिभुज में क्या कॉमन है? तो आप बोलेगा सर दोनों त्रिभुज में तो भाई ये एंगल ए कॉमन है, देखिए छोटका वाला त्रिभुज में भी है और बड़का वाला त्रिभुज में भी है, तो एंगल ए दोनों में कॉमन है, और जो कॉमन होता है उसको अपन क्या कहते हैं, उभयनिष्ठ कहते हैं। ध्यान से देखिए एंगल बी ए सी और एंगल बी ए डी दोनों में क्या है, कॉमन है, इसीलिए उभयनिष्ठ। और क्या है बाबू, कोण है कि भुजा है? तब बोलिएगा सर ये तो कोण है, तो इसीलिए हम कोण लिख दिए, उभयनिष्ठ कोण। अब देखिए ये एंगल हो गया, ये भी एंगल हो गया, और हम जानते हैं कि इसमें सर्वांगसम होगा ही नहीं, ये दोनों त्रिभुज आपस में कभी सर्वांगसम होंगे क्या? नहीं होंगे। तो क्या होंगे? तो समरूप होंगे। तो हम कह सकते हैं भाई एंगल एंगल समरूपता से एबीसी और एडीबी ये दोनों त्रिभुज आपस में क्या हो चुके हैं? तब बोलेगा सर समरूप हो चुके हैं। समरूप समझ में आया? समरूप का मतलब क्या होता है? समान रूप, उसमें एंगल बराबर होता है, भुजा कभी बराबर नहीं होगा, भुजा क्या होगा? अनुपात में होगा। तो चलिए जैसे हम समरूपता की कसौटी को पूरा किए, अब हमें क्या करना है बच्चों, हमें अनुपात को दिखा देना भुजा का। जैसे ये बड़का वाला त्रिभुज में हम कर्ण को पकड़ लिए, देखिए एसी को लिए हुए हैं बड़ा वाला त्रिभुज में, देखिए इधर ध्यान से देखिए, ये बड़ा त्रिभुज है, हम किसको ले रहे हैं बाबू, हम ले रहे हैं कर्ण को, ये हो गया कर्ण, ठीक है। चलिए एबीसी में और ए बी डी में हम किसको ले रहे हैं, इसका कर्ण देखिए ये 90 डिग्री है, तो कर्ण क्या होगा बाबू, ए बी होगा, ये इसका कर्ण हो जाएगा। दोनों कर्ण आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे, क्योंकि क्या है, समरूप है दोनों, और दोनों समरूप है तो दोनों का कर्ण देखिए एसी और इधर से ए बी बराबर हो गया। चलिए अब एसी को लिए तो और एक भुजा हमें लेना पड़ेगा, एसी के साथ हम एबी को ले रहे हैं, ध्यान से देखिए बड़ा वाला त्रिभुज में, बड़ा वाला त्रिभुज में ये एबी है हमारा, तो एसी के साथ एबी को लिए हैं।
तो ध्यान से देखिए यहाँ पे तो ए बी ले चुके हैं, ये जो छोटा वाला त्रिभुज है ये ए बी ले, ले, ले चुके हैं। तो ए बी के साथ और एक भुजा आएगा, और एक भुजा कौन आएगा, बी डी को नहीं लेना है, जिसको रचना की है बीडी से कोई लेना देना ही नहीं है। तो बीडी से कोई लेना देना नहीं है तो हमारे पास दो ही भुजा बच रहा है भाई, एक है एडी और एक है एबी। तो एबी ले चुके हैं तो अब बचा कौन, बचा एडी बचा है। ध्यान से देखिए यहीं पे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यहीं पे बच्चा क्या करता है, प्रॉब्लम होता है बच्चों का, कंफ्यूज हो जाते हैं। क्या करना, कोई कंफ्यूजन नहीं है। सबसे पहले कर्ण को देखिए, बड़ा त्रिभुज का, बड़ा त्रिभुज का कर्ण क्या है, एसी है। और एक भुजा देख लीजिए ए बी है। अब देखिए ए बी दे दिया। अब दूसरा त्रिभुज में देखिए छोटा वाला समरूप में, उसमें क्या है, कर्ण, तो कर्ण हो जाएगा ए बी। अब देखिए ए बी ए बी दोनों में आ गया कि नहीं। अब देखिए जो भी रचना वाला पार्ट है बीडी, बीडी को लेना ही नहीं है, बीडी से कोई लेना देना ही नहीं है, तो बीडी से कोई लेना देना नहीं है तो क्या आ जाएगा बच्चों, एडी आ जाएगा। अब क्या करते हैं, क्रॉस कर देते हैं। देखिए ए बी और ए बी गुना होने से ए बी का स्क्वायर और ए सी और ए डी गुना होने से ए सी इंटू क्या हो जाएगा, ए डी। समीकरण एक छोड़ दीजिए, इतना काम हो चुका है। अब चलिए जो काम किए ऊपर में वो काम अब नीचे भी करना है। नीचे क्या करना है भाई, ये वो छोटा वाला त्रिभुज छोटा हुआ है ना, ये वाला त्रिभुज बोले तो डी बी सी और फिर से बड़ा ए बी सी। तो देखिए यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे बच्चों, पुनः यहाँ पे लिख सकते हैं पुनः ए बी सी तथा त्रिभुज बी डी सी में, ध्यान से देखिए बी डी सी और ए बी सी में। अब देखिए इन दोनों को भी क्या करेंगे, सर्वांगसम कर सकते हैं क्या, कभी सर्वांगसम नहीं होगा। तो जब सर्वांगसम नहीं होगा तो ये क्या बनने वाला है, ये समरूप होने वाला है। तो समरूप करते हैं बच्चों। तो चलिए देखिए समरूपता की कसौटी को पूरा करते हैं भाई, ए बी सी और इसका बी डी सी। देखिए इसका बी एंगल और इसका डी एंगल, ध्यान से देखिएगा भाई, ये 90 डिग्री है इसका और इसका 90 डिग्री, ये दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। कैसे लेंगे, B D C angle B D C और इसका angle A B C, angle A B C, दोनों आपस में बराबर। क्यों बराबर है, क्योंकि दोनों क्या है, 90 डिग्री है। तो चलिए बच्चों ध्यान से देखिए भाई, 90 डिग्री है और रचना का पार्ट है, उस त्रिभुज में कॉमन क्या है। अभी तो हम लोगों ने डी और बी का जिक्र कर लिया, ये दोनों 90 डिग्री है। अब देखिए कॉमन क्या है, इसमें सी है और इसमें भी सी है, तो देखिए ये जो सी है दोनों में है, तो यानी हम इसको क्या कह सकते हैं, उभयनिष्ठ कह सकते हैं। तो देखिए बी सी ए बराबर क्या हो जाएगा, एंगल बी सी डी, ये क्या है, उभयनिष्ठ कोण है, उभयनिष्ठ है इसलिए बराबर है। चलिए तो ये भी हमारा एंगल हो गया बच्चों, ये भी एंगल हो गया। तो एंगल एंगल यानी एंगल एंगल समरूपता से दोनों त्रिभुज आपस में क्या हो चुके हैं, समरूप हो चुके हैं। समरूप हो चुके तो फिर इसका भुजा का अनुपात कर देंगे। कैसे, देखिए अब इसका कर्ण, बड़ा वाला त्रिभुज को लेते हैं बच्चों, बड़ा वाला त्रिभुज में देखिए कर्ण क्या है, एसी है। चलिए एसी ले लिए, और ये वाला जो त्रिभुज है इसमें कर्ण, इसमें कर्ण कौन हो जाएगा, ध्यान से देखिए ये कर्ण है यानी बीसी। तो ध्यान से देखिए एसी और बीसी आ गया ना, दोनों आपस में कर्ण है, और बीडी को तो लेंगे नहीं, बीडी से कोई लेना देना है ही नहीं हमें, तो हमारे पास बचेगा क्या बाबू, सीडी बचेगा और इधर से बीसी बचेगा। तो देखिए एसी के संग बीसी ले लिए बड़ा वाला त्रिभुज में, और छोटा वाला में क्या ले लिए, सीडी। अब दोनों का आपस में गुना करते हैं, बीसी और बीसी गुना होने से बीसी का स्क्वायर हो जाएगा, और सीडी और एसी गुना होने से क्या हो जाएगा बच्चों, एसी इंटू सीडी हो जाएगा। बस ये समीकरण दो लिख दीजिए। अब समीकरण एक और दो जैसे ही मिल गया, बस दोनों को जोड़ दीजिए, दोनों को जोड़ने से ही हमारा आंसर आ जाएगा। देखिए समीकरण एक और समीकरण दो को जोड़ने पर जैसे ही जोड़ेंगे ए बी के साथ बीसी का स्क्वायर, देखिए इधर क्या निकाले हैं बच्चों, इधर ध्यान से देखिए ए बी का स्क्वायर और इधर क्या निकाले, बीसी का स्क्वायर। तो ए बी के संग अगर बीसी को जोड़ देते हैं तो हमें ए बी का स्क्वायर प्लस बीसी का स्क्वायर मिल जाएगा, कोई दिक्कत। चलिए अब इधर देखिए आगे क्या है, ए सी इंटू ए डी, तो भाई यहाँ पे लिख दिए हैं ए सी इंटू ए डी और जोड़ बीच में है, और फिर इसके साथ ए सी प्लस सी डी। अब ध्यान से देखिए दोनों में क्या मिल रहा है, तो आप बोलेगा सर इसमें भी एसी है, इसमें भी एसी है, तो एसी को बाहर निकाल लेते हैं। अब अंदर में कौन बचेगा, अंदर में बचेगा बाबू एडी और इधर से सी डी, तो एडी और सी डी को अंदर में लिख दिए। अब ध्यान से देखिए एडी और सी डी को जब हम जोड़ देते हैं तो हमें क्या मिलता है, ध्यान से देखिए भाई ये एडी है यहां तक, यहां तक ये एडी है, और यहां से यहां, यहां तक ये सी डी है, तो एडी और सी डी को जोड़ देते हैं, ध्यान से देखिए ये डी और ये सी, तो एडी और सीडी को जोड़ देंगे बच्चों तो हम इसको बोल सकते हैं कि नहीं एसी ये बन जाएगा। तो ध्यान से देखिए एडी और सीडी को जोड़ने पर हम क्या लिख सकते हैं, एसी, आगे से एसी है, फिर से एसी आ जाएगा, एसी एसी मिलके क्या हो जाएगा, एसी का स्क्वायर। और यही हम लोग को प्रूव करने के लिए बोला गया था, इसी को पाइथागोरस हम लोग प्रमेय कहेंगे। तो बच्चों आपको बताना है वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा और अपने दोस्तों तक हो सके तो इसको शेयर कर दीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये थ्योरम था। तो चलिए बच्चों आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।